असम में चले पूरे चुनाव प्रचार के दौरान क्या किसी को याद आई सैम की, Sam Stafford की, उस कक्षा नौ में पढ़ने वाले ड्रमर की जो गुवाहाटी में रहता था, जिसकी जान चली गई नागरिकता संशोधन विरोधी आंदोलन के दौरान, जिसे दो गोलियाँ लगी थीं, एक सीधे ठुड्डी के नीचे आर और पार। आज हम आपको ले चलते हैं उसी गली में जहाँ बसता है उसका घर, जहाँ उसकी बहन आज भी याद करते हुए रोती है। उसे गम है कि कोई याद नहीं करता नागरिकता संशोधन कानून एक बड़ा मुद्दा असम की राजनीति में नहीं रहा।
2019 में दिसंबर 12 को नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ गुवाहाटी में जो प्रदर्शन निकला, उसमें वह पुलिस गोली के शिकार हुए। और तब से लेकर आज तक यह परिवार संघर्षरत है। उनकी बड़ी बहन हमसे बात करने जा रही हैं और हम आ, उनसे जो पूरा का पूरा स्ट्रगल आपका रहा है, पूरी फैमिली का रहा है, आपको हम यहाँ बता दें कि इनकी माँ बहुत परेशान हुई, बहुत बड़ा सदमा मिला, एक ही भाई बहन है और उसके बाद से उनका मानसिक संतुलन बिगड़ गया। अभी भी जब हम यहाँ न्यूज़ क्लिक की तरफ से यहाँ पहुँचे तो बहन माँ को संभालने में लगी हुई थी। वो गाहे बगाहे अपने बेटे को खोजने के लिए सड़कों पर निकल जाती हैं। ये बताएँ कि 2019 में ये हादसा हुआ जब गोली लगी, तब से लेकर आप कैसे घर चला रही हैं? बहुत मुश्किलों में हैं आप।
2019 दिसंबर 12 को तभी तो जब सैम का डेथ हुआ तब तो ठीक ठाक था, सब लोग आ रहे थे, खबर भी ले रहे थे सब। उसी टाइम यहाँ पे एक क्राउड सा हो गया था, सब मम्मी का भी खबर ले रहे थे। फिर जैसे जैसे लॉकडाउन शुरू हुआ फिर किसी का आना भी बंद हो गया और फिर मम्मी टेंशन में पड़ गए थे। जैसे कैसे कैसे सवाल पूछते थे किसी को, मेरा बेटा, मेरे बेटे को न्याय मिलेगा कि नहीं, जस्टिस मिलेगा कि नहीं, और किसने मारा, किसी लिए मार, किस लिए मारा उसको। फिर किसी किसी ने बोला उसको मारने से पहले टॉर्चर भी किया था, ऐसा ऐसा बोलते थे, न्यूज़ भी निकाला गया था। फिर पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी उस ऐसे ही साबित हो गया था, दो गोली लगे थे और उनको छः या चार इंजरी भी मिला था।
थोड़ा उस दिन के बारे में बताइए, क्या आपके पास खबर आई, क्या वीडियो आपके पास आया?
छः छः बीच में ऐसा हुआ, छः या साढ़े छः बीच में ऐसा हुआ था।
जो प्रोटेस्ट में क्या बोला फायरिंग का साउंड आया। किसी किसी ने बोला वहाँ पे फायरिंग हुआ है। तो मैंने सोचा सैम को एक बार फ़ोन कर दूँ, वो तो सुबह ही यहाँ पे लताशिल प्ले ग्राउंड है, वहाँ पे प्रोटेस्ट के लिए जुबिन ने इनवाइट किया था उस दिन दिसंबर बारह को इनवाइट किया था। फिर
ये क्या नागरिकता संशोधन का के खिलाफ रोज प्रोटेस्ट चल रहा था यहाँ पर?
हाँ, प्रोटेस्ट चल रहा था। ग्यारह को भी प्रोटेस्ट था और बारह को भी था, इसलिए ग्यारह ग्यारह तारीख को ही बोल दिया था। बारह तारीख सुबह दस बजे लतासिल प्लेग्राउंड में ऐसा प्रोटेस्ट होगा, जुबिन ने इनवाइट किया था। फिर असम का सिंगर है वो।
जुबिन कौन है?
फिर उसने बोला, फिर भाई ने बोला मम्मी जुबिन दा ने बुलाया, सब म्यूजिशियन को बुलाया, तो मैं भी तो एक म्यूजिशियन ही हूँ, तो इसलिए जाना पड़ेगा मुझे। तो मम्मी ने बोला नहीं मत जाओ। फिर मना करने के बावजूद भी वो चला गया। फिर मम्मी ने पूछा ठीक है, आने के समय उसने फ़ोन किया, तो फिर मम्मी मेरे घर में चला गया। उस दिन ग्यारह बजे मम्मी मेरे घर में चला गया। जाने के बाद पाँच बजे मम्मी ने बोला ठीक है वो आया कि नहीं एक फ़ोन कर लो, ऐसा बोला। फिर मम्मी घर पे आया, आके उसको फ़ोन किया तुम कहाँ पे हो? मम्मी हम आ रहे हैं, यहाँ पे मत आओ, हाथीगांव चारियाली में लाठी चार्ज हो रहा है, उसने ऐसा बोला। फिर मम्मी ने बोला हाँ ठीक है ठीक है तुम जल्दी आ जाओ, ऐसा बोला। तो थोड़ी देर बाद वो बोला मम्मी मुझे बहुत भूख लगी है, तुमने क्या बनाया, ऐसा बोला। मैंने पुलाव और चिकन बनाया, ऐसा बोला। हाँ ठीक है मम्मी मुझे बहुत भूख लगी है, ऐसा बोला, तुम बना के रखो हम आ रहा है, मैं जा रही हूँ, मैंने बोला। फिर छः हाँ छः छः बजे बीस मिनट को एक फ़ोन आया, सैम की गोली लग गई, ऐसा फ़ोन आया। फिर और उस उससे पहले मैंने फ़ोन किया।
ये किस गोली किसके ये फ़ोन किसके पास आया? माँ के पास?
हाँ मम्मी के पास आया, किसी किसी ने देखा था मम्मी सैम को, अभी उस समय उसको नहीं पहचाना, बड़े बुजुर्ग गिर गिरा पड़ा हुआ है ऐसा बोला था। फिर खबर हुआ कि नहीं सैम है, उसको एम्बुलेंस में लेके जा रहा था, ऐसा बोला। और उसी उसी बीच मैंने एक फ़ोन किया था, देखा जब न्यूज़ पे ऐसा आ रहा था जेपी सिंह जेपी सिंह का मैंने गुवाहाटी पे ड्यूटी पड़ा था उस समय। तो मैंने सोचा, वो मैंने एक लैंग्वेज में ऐसा ख़राब लैंग्वेज बोला, तो मैंने बोला वो ये कुकुर तो आ गया, किसको मारेगा पता नहीं, ऐसा बोला मैंने। तभी मन में एक ख्याल आया नहीं सैम को एक फ़ोन करना ज़रूरी है। तो मैंने फ़ोन लगाया। फ़ोन लगाने के बाद किसी दूसरे ने रिसीव किया। रिसीव करने के बाद उसने बोला, आ, मैंने बोला हेलो तुतु तुम कहाँ पे, मैंने बोला तुतु তই ক'ত আছ এনেকৈ সুধিলোঁ। তাৰপৰা সোধোতে उसने बोला कौन तुतु, मुझे मैंने पहचाना नहीं, ऐसे बोला जिसने रिसीव किया था।
फिर मैंने फ़ोन कर दिया, मैंने वो मैंने सोचा जियो है, ऑब्वियसली क्रॉस कनेक्शन कभी कभी हो जाता है। फिर नेक्स्ट टाइम अब फ़ोन लगाया, फ़ोन लगाने में मैंने मन में ही सोचा अब इसको डांट लगाऊंगा और घर पे भेज दूंगा, ऐसे बोला। फिर फ़ोन लगाया, फ़ोन लगाने के बाद तू तो तुम कहाँ पे हो, ऐसे बोला। कौन तू तू नहीं जानता है, मोबाइल किस मोबाइल कैसे मिला आपको, मोबाइल दो, ऐसे बोला। फिर बोलने के बाद वो उस आदमी ने बोला मोबाइल कहाँ से दो, जिसका गोली लगा उसी का मोबाइल है। फिर उसी उसी समय पे मेरे तो पैरों के नीचे ज़मीन नहीं रहे, मेरा मोबाइल भी गिर गया। फिर हस्बैंड ने जैसे तैसे संभाला, संभाल के मुझ, मैंने मुझको बोला ठीक है तुम कपड़ा पहनो और चलो, फिर एंबुलेंस में लेके जा रहे हो आप लोग आ जाए, वो अभी ज़िंदा है, ऐसा बोला। गोली लगी है कोई बात नहीं है, वो अभी है, लेकिन उसका तो यहाँ पे डेथ हो गया। फिर
अच्छा, वो तुरंत ही डेथ हो गई थी। कहाँ गोली लगी थी?
एक तो यहाँ पे लगी, एक पीठ में लगी थी, दोनों यहाँ पे लगने से कौन बचेगा। फिर लग, उसी समय डेथ हो गया, गोली खाने के बाद ही डेथ हो गया, ऐसा बोला। फिर जीएमसी में गया हम लोग, हमारा परिवार गया। जाने के बाद वही उसको स्ट्रेचर में लेटा हुआ देखा। उस दिन तो ऐसा बहुत बुरा लगा, ये उसका ये फेस हमने कभी नहीं देखा, खून से लथपथ, मुंह से एक आवाज़ भी नहीं। उसी टाइम बहुत बुरा लगा, ऐसा लगा उसी दिन हम सब मर गए।
गोली क्यों चली थी? क्या भगदड़ कुछ उसके बाद पता चला कि किसने फायरिंग का ऑर्डर दिया था? और क्योंकि आप तो बता रहे थे प्रोटेस्ट से वो लौट रहे थे वापस।
हाँ, प्रोटेस्ट से लौट रहे थे, लेकिन यहाँ से एक रैली जा रहा था, तो रैली जा रहा था, ठीक है, पीसफुली रैली था। पीसफुली रैली में फायरिंग करने के लिए कोई ज़रूरत नहीं था। और किस लिए फायरिंग किया? यहाँ पे तो कोई भी ऐसा वायलेंस भी नहीं हुआ था। अगर फायरिंग करना पड़ा तो कैसे करेंगे? रबर बुलेट तो यूज़ करना पड़ेगा ना, रबर बुलेट यूज़ करना चाहिए या टीयर गैस भी यूज़ करना चाहिए। सीधा सीधी कौन फायर करता है?
आ, सैम के कुछ दोस्तों ने आपको बताया कि क्या हुआ?
नहीं, वो
कोई और लोग साथ में थे जब गोली चली?
नहीं, उस उसी टाइम उसी टाइम तो बहुत लोगों ने बहुत कुछ किया, ले मैंने बताया था, बहुत सारे ने बताया था, लेकिन कौन क्या बताता है कोई नहीं जानता।
सरकार ने उसके बाद कुछ मदद की, कुछ अनाउंस किया?
नहीं, सरकार ने तो क्या बोल, सरकार ने अभी तो उन लोगों को शहीद भी नहीं बोला है, और कैसे बोलेगा?
कुछ नहीं किया। जिन गोली जिनके ऑर्डर से चला उस पर भी कोई इंक्वायरी कुछ नहीं हुआ तब से?
नहीं नहीं, उसी टाइम तो जुडिशनल इंक्वायरी भी मांगा हुआ था, लेकिन कहाँ दिया, नहीं दिया।
तो उसके बाद से मामला ठंडा पड़ा हुआ ही है।
हाँ उसी टाइम से अब ये तो बंद ही हो गया बोलना पड़ेगा। और ऐसा ही बोलना पड़ेगा कि सब लोग भूल गए। अभी तो इलेक्शन का ही यहाँ पे बुखार चढ़ा हुआ है, ऐसा ही बोलना पड़ेगा। इलेक्शन का बुखार जाने के बाद देखते हो क्या होता है।
ये सैम म्यूज़िक में दिलचस्पी थी, क्या करते थे सैम पढ़ने के अलावा?
म्यूजिक में म्यूजिक में वो दिलचस्पी नहीं, वो म्यूजिक बजाते थे, म्यूजिशियन थे, वो शो भी करते थे। फिर ऐसे ऐसे कुछ मम्मी को फाइनेंशियल सपोर्ट भी करते थे थोड़ा बहुत, ऐसे गुजारा चल जाता था, मम्मी का भी चलता था वो भी। फिर उस
मतलब क्या उनका बैंड था, सैम किसी बैंड में काम करते थे या अपना ही कुछ बजाते थे?
नहीं, बैंड में जाते थे, लेकिन ऐसा ही नहीं कि यही बैंड है, ऐसा नहीं, वो सिंगल था, वो जा जा के बजाता था, दूसरे के दूसरे के साथ बजाता था ऐसा। हम लोग के यहाँ पे बिहू फंक्शन भी होता है या पूजा पूजा में भी बजाता था, ऐसे ही बजाता था। जिस दिन लिया था लिया था उस दिन फेसबुक में भी फोटो अपलोड किया, आज नया इंस्ट्रूमेंट ला रहा हूँ। ऐसा बोले बोले कितने में लिया?
अच्छा।
ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड। हाँ हाँ, ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड का था वो।
ये।
एक शो किया था, फिर ऐसे ले आया।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म।
বৰদিনলৈ মাত্ৰ তেৰ দিন বাকী। তোমাৰ বন্দুকৰ গুলীত ফুটিলে ৰঙা কণমানি সম্ভাৱনাৰ এটি বেলুনৰ যদিওবা তুমি ক্ষতি কৰিব নোৱাৰিলা, মই মানচিত্ৰৰ এতিয়াও সাৱটি আছোঁ নিম্ৰাণ মোৰ বুকুত ইপাৰৰ পৰা সিপাৰলৈ। আহ, ইমান যে সুন্দৰ তোমাৰ বৰদিনৰ উপহাৰ, তুমি মোৰ কফিনটো খোলা পাবা মোৰ প্ৰতি উপহাৰ। আইৰ সৈতে এয়া মোৰ শেষ আলিংগন। জয় আই অসম। ये क्रिसमस क्रिसमस था जब बारह दिसंबर को सैम का जो डेथ हुआ था, फिर तेरह तेरह दिन बाकी था प्री क्रिसमस तक, उस टाइम लिखा था क्रिसमस के लिए तेरह दिन बाकी है। फिर बंदूक से निकली गोली मेरे सीने में लगा, ऐसा लिखा हुआ है यहाँ पे।
अच्छा।
बहुत अच्छा लिखा है ये दो पैराग्राफ।
हम्म, हम्म, हम्म। नेचर कैसा था सैम का, क्या उनको पसंद था और क्या वो पॉलिटिकली एक्टिव भी थे? आप बताते हैं कि बजाते थे, तो क्या कुछ और भी तरह के गानों पे वो बजाते थे?
गाना तो सभी में बजाते थे और कहाँ पॉलिटिकली उसको ये होगा, क्लास नाइन का स्टूडेंट था और बहुत मासूम सा था वो, झूठ बोलना उसे बहुत बुरा लगता था और गुस्सा भी नहीं था उनका, लेकिन हाँ डर किसी से नहीं करता था। जो बोलेगा डंके के चोट पे बोलेगा, चाहे किसी को बुरा लगे चाहे किसी को अच्छा लगे।
वो ऐसा था। लेकिन हाँ बहुत प्यारा था, जो मेरे लिए जान भी दे सकता था। तो अभी वो नहीं है, इसलिए बहुत अकेला महसूस करता हूँ। और जाने के बाद ऐसा हो गया, फिर ईस्टर डे तो ईस्टर संडे था, तो ईस्टर संडे जहाँ उसका कब्र है वहाँ पे गया था। फिर मम्मी को भी ले गया था, मम्मी रो रहे थे। ए, अभी सैम के कब्र में जाके रोता है, फिर दूसरे कब्र में जाके भूल जाता है ये सैम के कब्र है, ऐसा भूल जाता है। फिर कब्र में जाके बोला क्यों छोड़ के गए तुम, और छोड़ना ही था तो सबको एक साथ लेके जाना पड़ जाना होता था, क्यों छोड़ के गए, इस बीच बीच रास्ते में ही बोलना पड़ेगा। अभी मम्मी को संभालना मुश्किल हो जाता है। ए, अभी इनका तो ट्रीटमेंट भी नहीं चल रहा है, फाइनेंशियली प्रॉब्लम की वजह से ट्रीटमेंट बंद हो गया अभी।
मम्मी को क्या हुआ?
उनका ये मेंटली प्रॉब्लम हो गया है, कुछ भी याद नहीं है। बस, थोड़े दिन पहले ही याद है, सैम ऐसे तो बोल देता है सैम बुखार होके मरा, ऐसे बोलता है। पहले अभी कुछ दिनों से ऐसा बोलता है गोली लग के मरा हुआ है, ऐसा बोलता है। किसने गोली मारा। कभी कभी तो यहाँ पे थाने में जाना, इसको ऐसा करता है, थाने में जाऊंगी, किसने मारा, ऐसा बोलता है। घर में ही हल्ला गुल्ला ये सब करता है। पास के लोग नेबर्स पूछते हैं क्या हुआ आज सैम के मम्मी को, और सब जानते हैं आज उसको याद आया। फिर फिर नेक्स्ट दिन वो भूल जाता है।
और ये कब से चल रहा है उनके साथ?
ये मई टू थाउजेंड ट्वेंटी पाँच मई को ऐसा हुआ था। फिर पूरा मई मंथ वो हॉस्पिटल में रहा। जून जून को घर में लाया, लाने के बाद जुलाई अगस्त थोड़ा थोड़ा ऐसे था। फिर जैसे जैसे ठीक हो रहा है, मतलब चलना फिरना शुरू हुआ है, जैसे उसका ये हरकत शुरू होना हो गया है, भूल जाना, ऐसे घर में वायलेंस होना, किसी के ऊपर गुस्सा हो जाता है, चीज़ फेंक देता है। हाँ, फिर जब सेम फोटो देखता है तब नॉर्मल हो जाता है। एक एक देखता है, एक तीर से देखता है, बोलते हैं कहाँ गया मेरा बेटा, किसने ले गया, ऐसे बोलते हैं। फिर थोड़ी देर ठंडा हो जाता है।
अब तबीयत कैसी है? आप बहुत
मेरा तबीयत ठीक है लेकिन हार्ट का प्रॉब्लम है,
हम्म हम्म हम्म।
इसलिए हम উশাহ नहीं মানে উশাহ ল'ব নোৱাৰোঁ আৰু। हम सोचा था वो आएगा वो आएगा, अभी तक आया नहीं, इसलिए हम बहुत परेशान हैं।
अभी जो चुनाव हो रहा है इसमें का कोई मुद्दा नहीं बना ज़्यादा, और शुरू में लग रहा था कि असम में नागरिकता संशोधन कानून एक मुद्दा बनेगा। आपको क्या लगता है ऐसा क्यों हुआ, लोग क्यों भूल गए इस, जिसमें आपके भाई भी शामिल थे, उस सवाल को भी ज़्यादा असम में लोगों ने याद नहीं रखा?
नहीं, ऐसा क्यों हुआ ये तो मुझे भी नहीं पता। पता इसलिए नहीं कि अब एक का इशू हो गया है, इलेक्शन इशू हो गया है। फिर इलेक्शन के बाद क्या हो, सब तो भूल ही गए अब का क्या थे क्या थे। फिर भी आसाम के लोगों के दिल में टेन परसेंट होगा शायद, लेकिन हाँ शायद याद होता अगर ये पांच लोग नहीं मरा हुआ होता, याद रहा होगा, मतलब याद होता बा याद रखने की कोशिश करते जब ये पांच लोग नहीं मरे होंगे। ये तो मर गया, इसीलिए क्या बोलेगा, भूलने के लिए शायद मरा हुआ। एक आसाम के लोगों के मन में एक डर पैदा करने के लिए पांच लोगों को ऐसी जानवर की तरह मार दिया।
आ, सैम की मौत के बाद यहाँ पे आंदोलन कम हो गया?
हाँ, टोटली बंद हो गया। दिसंबर मंथ को था शायद, कहाँ कहाँ पे था ये मुझे ठीक से पता नहीं, लेकिन जनवरी मंथ को नहीं हुआ, सब बंद हो गया ऐसा।
बंद हो गया।
हम्म, बंद हो गया
आ, सैम की मौत के बाद कोई राजनीतिक दल, पॉलिटिकल पार्टी जो आई हो इन न्याय दिलाने के लिए, जस्टिस के लिए सैम को आपके पास?
था। सैम सैम के गुजर जाने के बाद तो पहले Congress पार्टी आए थे हम लोग के घर में, Congress पार्टी आए थे। फिर आ, उन लोगों के यहाँ से राहुल गांधी जी वो आए थे, आके पांच जन शहीद के परिवार को कॉम्पेंसेशन दिया था, टू लाख ऐसे दिया था। फिर और ऐसे तो कोई नहीं आया, और ये सरकार तो कभी नहीं आएगा,
ये सरकार ने
ये ये सरकार कभी नहीं आएगा। देना आ, लेना देना ऐसा कोई बात नहीं, देने से कोई अच्छा होगा, नहीं देने से कोई बुरा होगा, ऐसा तो कोई बात नहीं। लेकिन मुंह से भी एक बार बोल सकते थे, एक बार आके इंसानियत का तो फ़र्ज़ अदा कर लेते, चलो ठीक है भूल तो हो गया, लेकिन सैम को मम्मी को एक बार मिल के आते हैं, ऐसा तो शायद होना चाहिए था मेरे लिए।
और फिर ये जो नया दल खुला हुआ है, दो दल, जो ए जब हाँ अखिल गोगोई का और लुरिन ज्योति गोगोई का, लुरिन ज्योति गोगोई का दल यहाँ पे आया था।
अखिल गोगोई का और
फिर हाँ वो और Congress दल आया था।
आए थे।
हम्म, आए थे।
अभी घर चलाने में क्या मुश्किल आपको लगती है? किस तरह से आप अपनी माँ को मैनेज करती हैं?
नहीं, अभी तो ऐसा कोई दूसरा तो ऐसा नहीं है, लेकिन ये मम्मी का ट्रीटमेंट वगैरह बहुत ख़राब चल रहा है, लेकिन फाइनेंशियली प्रॉब्लम की वजह से वो ट्रीटमेंट रुक गया है, अभी स्टॉप हो गया है, तो वो चलाना दिक्कत हो गया है।
आपके पिता क्या करते हैं और आपके घर में क्या काम होता है?
पापा तो ई रिक्शा चलाते हैं, ई रिक्शा चलाते हैं। जब मम्मी सेम जब थे दो हज़ार उन्नीस को अक्टूबर में एक ई रिक्शा मम्मी ने खरीद लिया था, फिर वो पापा चलाते हैं। और सेम जब था वो म्यूजिक बजाते थे, ऐसे ही चल जाता था। सेम सेम ने माँ को फाइनेंशियली बहुत हेल्प किया था।
कैसे?
वो म्यूजिक बजाते थे, म्यूजिक बजा के जो पैसा मिलता था वो खुद एक टी शर्ट वगैरह ले लेते थे, बाकी पैसा सब माँ को दे देते। उसको पैसा नहीं चाहिए, इसको सिर्फ ये गले में गमछा चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
मैंने पूछा तुम क्यों ऐसे कम पैसों में शो करने जाते हो? फिर उसने बोला तुम्हें क्या पता। मैंने पूछा क्या? कुछ वो जो सम्मान मिलता है ना, ये देखो लीडर इस, वो बोलता है ऐसे कलर उठा के बोलता है ये देखो लीडर इस सैम आ रहा है, ऐसा बोलता है। हम हम लोगों के बीच में लीडर इस Sam Stafford है, ऐसा बोलते हैं। तो वो एक कलर चौड़ा करके बोल देता है मुझे, मेरे गले में गमछा देते हैं, तुम्हें क्या पता होगा मुझे, ऐसा बोलता है, उसे पैसा नहीं चाहिए।
आगे आपको क्या लगता है कि क्या होना चाहिए, क्या हो ताकि सैम को न्याय मिले?
क्या बोलो, आगे तो मुझे कुछ भी नहीं दिखाई, सिर्फ अंधेरा दिखाई देता है। लेकिन हाँ, एक आशा की किरण है, जब सब ये सरकार नहीं रहेगा, जब नया सरकार आएगा, चाहे वो Congress दल ही हो चाहे वो नया दल हो, सब एकजुट होके जब नया एक दल होगा तब एक आशा की किरण दिखाई दे रही है मुझे, हाँ कुछ अच्छा होगा।
यहाँ सवाल सिर्फ सैम की बहन मौसमी का नहीं है, उनकी माँ का नहीं है, जिनका मानसिक संतुलन गड़बड़ा गया, जो बेटे के गम में मीलों पैदल दौड़ जाती हैं, बिना चप्पल, बिना कायदे के कपड़ा पहने, ताकि बेटे को न्याय मिल पाए। सवाल यह है कि सैम और सैम जैसे पाँच छः और लोग जो पूरे के पूरे असम में एक समय बड़े आइकन बने थे, इस कानून के खिलाफ उन्हें क्या वाकई असम के लोग यूँ ही भुला देंगे? और ख़ास तौर से असम की राजनीति में क्या इनकी कोई जगह नहीं रहेगी?